Hello everyone, welcome to the channel current affairs by Ravi. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बिहार के करंट अफेयर्स को, यानी कि बिहार से संबंधित जो भी आपका करंट अफेयर बनता है उन सभी को हम डिस्कस करने वाले हैं। ये पूरी वीडियो आपके बिहार एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो उसको लास्ट तक आपको ज़रूर देखना है। और हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टॉप 500 क्वेश्चंस का पार्ट नंबर 1। तो देखिए, टॉप 500 क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, लेकिन उसका पार्ट नंबर 1 ये मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। इसके अलावा दो वीडियोस और आएंगी जिसमें आपके टोटल 500 क्वेश्चंस यहाँ पर कवर हो जाएंगे। तो ये पूरी वीडियो सिर्फ बिहार स्पेसिफिक रहेगी। जो भी बच्चे बिहार की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बिहार स्टेट के किसी भी एग्जाम की, तो उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। और इसमें हमने जनवरी 2023 से लेकर अभी तक का जितना भी इम्पोर्टेंट अपडेट रहता है उसको हमने डिस्कस किया है, तो आपको ये ज़रूर देखना है। अब शुरू कर लेते हैं वीडियो को। और पहला क्वेश्चन है हमारा, नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ये किसने ली है? तो देखिए, अगर हम बात करें मुख्यमंत्री पद की शपथ बिहार में, तो ये ली है नीतीश कुमार ने। तो ये आपको ध्यान रखना है, नौवीं बार ये बने हैं मुख्यमंत्री कहाँ के? बिहार के। अगला है, बिहार दिवस 2024 ये कब मनाया गया? तो बिहार दिवस की अगर हम बात करें तो ये मना है 22 मार्च को, तो ये आपको ध्यान रखना है। और 22 मार्च को ये मना है, इसका मतलब ये हुआ कि बिहार जो है वो 22 मार्च को इसकी फॉर्मेशन हुई थी। अब 22 मार्च को हुई थी, लेकिन ईयर कौन सा था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, 1912, यानी कि 22 मार्च 1912 में जो है बिहार की स्थापना हुई थी, ये आपको ध्यान रखना है। और मुख्यमंत्री मैं आपको बता चुकी हूँ कौन है, ये है नीतीश कुमार, जो कि नौवीं बार मुख्यमंत्री बने हैं कहाँ के? बिहार के। फिर है मार्च 2024 में बिहार से संबंध रखने वाले भारतीय मूल के चार प्रमुखों को बिहार दिवस के अवसर पर सम्मानित किया गया। तो कौन से शहर में किया गया? तो ये अमेरिका का शहर है न्यूयॉर्क, यहीं पर सम्मानित किया गया है बिहार दिवस के उपलक्ष्य में कितने लोगों को? चार लोगों को। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, चार लोगों को सम्मानित किया गया तो माइंड में ज़रूर क्लिक करेगा कि उन चार लोगों के नाम क्या है। तो उन चार लोगों के मैं नाम आपको बता देती हूँ। एक तो नाम है आपका क्रिस सिंह, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा नाम आपका आता है अमित चौधरी का, जो कि विप्रो कंपनी से संबंधित है। और एक है दिनेश रंजन, ये आपको ध्यान रखना है। और एक है आपके अभिनव अतुल, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चार नाम आपके हो गए हैं, अमित चौधरी, दूसरे हैं क्रिश सिंह, तीसरे हैं दिनेश रंजन और चौथे व्यक्ति हैं अभिनव अतुल। ये चारों व्यक्ति हैं जो कि बिहार से संबंध रखते हैं और इन्हें अभी बिहार दिवस के उपलक्ष्य में न्यूयॉर्क में सम्मानित किया गया है, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, बिहार विद्युत आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं?
तो बिहार विद्युत आयोग के नए अध्यक्ष ये बने हैं आमिर सुबहानी, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर है परंपरागत रूप से बिहार के किस जिले तक सीमित रहने वाली लीची की कृषि में 19 भारतीय राज्यों में महत्वपूर्ण विस्तार देखा गया। मतलब बेसिकली जो लीची का प्रोडक्शन है वो किस जिले तक सीमित है बिहार में, जिसको अभी 19 और अलग भारतीय राज्यों में विस्तार उसको किया गया। तो आपको ध्यान रखना है, ये काफ़ी फेमस जिला है बिहार का, काफ़ी लोग जानते हैं इसको, जिसका नाम है मुजफ्फरपुर। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर दिसंबर 2023 को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस पर किसने नई दिल्ली में एक भव्य समारोह में बिहार के मुजफ्फरपुर की नाम है इनका ज्योति सिंह को, ज्योति सिन्हा को श्रेष्ठ दिव्यांगजन के राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया। तो ये किया है हमारे देश के राष्ट्रपति जिनका नाम है द्रौपदी मुर्मू। तो ये आपको ध्यान रखना है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। बिहार दिवस हम मनाते हैं 22 मार्च को, लेकिन इसकी स्थापना की बात करें तो ये हुई थी 22 मार्च 1912 में, और इसी दिवस के उपलक्ष्य में चार लोगों को ये सम्मानित किया गया है न्यूयॉर्क में, जिनके नाम है क्या क्रिस सिंह, अमित चौधरी, इसके अलावा दिनेश रंजन और चौथा है अभिनव अतुल। ठीक है, इसके अलावा मैंने लीची के बारे में आपको बताया कि लीची का सीमित विस्तार था मुजफ्फरपुर तक, लेकिन अभी उसको 19 और अलग भारतीय राज्यों में विस्तार किया गया। और इसके अलावा ज्योति सिन्हा की बात करें तो इनका संबंध भी कहाँ से है? मुजफ्फरपुर से है, जिन्हें श्रेष्ठ दिव्यांगजन के राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया किसने? हमारे देश के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने। तो इतने क्वेश्चंस आपको अभी तक इसमें ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, किस न्यायालय ने बिहार जाति आरक्षित सर्वे के मामले में कहा कि सर्वे का पूरा विवरण सार्वजनिक डोमेन में डाला जाना चाहिए ताकि उसके निष्कर्षों को अगर कोई चाहे तो वो चुनौती दे सकता है। तो ये कहा है किसने? हमारे सुप्रीम कोर्ट ने। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए, आपने न्यूज़ सुनी होगी कि जातिगत जनगणना कराने वाला पहला जो राज्य था वो है आपका बिहार। तो जो उसके नतीजे हैं, तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि उनको आपको पब्लिक डोमेन में रखना है, अगर कोई चाहे तो उसके जो भी कंक्लूजन निकले हैं, जो उसके निष्कर्ष आए हैं, तो वो उनको चुनौती दे सकता है। तो ये अभी फैसला आया है किसकी तरफ से? सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला है, किसने पटना में आयोजित बिहार इलेक्ट्रिक वाहन कॉन्क्लेव और एक्सपो के दौरान दो इलेक्ट्रिक कारों की खरीद की घोषणा की है? तो ये की है वहाँ के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने, जो कि बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री बने हैं। तो ऐसे आप लिंकेज करके पढ़ोगे, कोई भी क्वेश्चन आता है आप उसको बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में याद रखोगे तो आपको अच्छे से वो याद हो जाएगा। फिर बिहार के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं? तो बिहार के मुख्य सचिव की बात करें जो अभी बने हैं, नाम है इनका ब्रजेश मेहरोत्रा, तो ये आपको ध्यान रखना है।
फिर एक किस राज्य सरकार ने स्वरोजगार के अवसर उत्पन्न करने के लिए 9.4 मिलियन से अधिक गरीब परिवारों में से प्रत्येक परिवार को दो लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करने की योजना को मंजूरी दी है? तो ये की है बिहार राज्य ने, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसमें कई बार आपसे अमाउंट भी पूछ सकते हैं कि कितने लाख रुपए का यहाँ पर सहायता की बात की गई है, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कितने, दो लाख रुपए। क्योंकि जब भी कोई आपका एग्जाम की स्टेट स्पेसिफिक हो जाता है, जैसे कि आपका यूपी का एग्ज़ाम हुआ, बिहार का एग्ज़ाम हुआ, तो उसमें आपको उस पर्टिकुलर स्टेट की जितनी भी न्यूज़ रहती है वो काफ़ी डीप में पढ़नी पड़ती है, क्योंकि वो क्वेश्चंस कहीं से भी पूछ सकते हैं। तो इसलिए अगर आपको स्टेट पूछे तो वो भी आपको ध्यान रखना है, कितने लाख रुपए की राशि दी जानी है वो भी आपको इसमें ध्यान रखना है, कितनी है, दो लाख रुपए। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार विधानसभा का नया अध्यक्ष किसे चुना गया? तो बिहार विधानसभा का नया अध्यक्ष ये चुना गया है नंद किशोर यादव को, ये आपको ध्यान रखना है। फिर है बिहार विधानसभा के डिप्टी स्पीकर कौन चुने गए हैं? तो ये चुने गए हैं नरेंद्र नारायण यादव, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर है भारत के किस राज्य में तीन दिवसीय नागी पक्षी महोत्सव का आयोजन ये किया गया? तो तीन दिवसीय नागी पक्षी महोत्सव ये हुआ है कहाँ पर? जमुई, बिहार में, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये एक ऐसा क्वेश्चन है कि ये सिर्फ स्टेट के लिए नहीं बल्कि ऑल ओवर द स्टूडेंट जिनको ऑल इंडिया लेवल पर एग्जाम देना है वो भी इसको याद रख सकते हैं, क्योंकि फेस्टिवल से क्वेश्चन बनते हैं तो वहाँ पे आपसे पूछ सकते हैं कि नागी पक्षी महोत्सव ये कहाँ पर होता है, तो आपको ध्यान होना चाहिए कहाँ पर होता है ये। ये होता है बिहार में। अगर मोर स्पेसिफिक हम जाएँ तो ये होता है कहाँ पर? जमुई में। अगला क्वेश्चन आता है, नवंबर 2023 में किस राज्य में राजगीर महोत्सव का आयोजन ये किया गया? तो देखिए राजगीर से आप समझोगे कि राजगीर जो है वो बिहार में स्थित है, तो ये कहाँ पर होगा? डेफिनेटली बिहार में होगा, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, इसका सही आंसर होगा आपका बिहार। अगला है बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया? तो भारत रत्न 2024 की बात करें तो इस बार पांच लोगों को मिला है, जिसमें बिहार की एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है जिनका नाम है कर्पूरी ठाकुर, उनको भी दिया गया है। अब आपका होमवर्क यहाँ पर यह बनता है कि जो पांच लोग हैं इसमें से एक नाम मैं आपको बता चुकी हूँ जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, नाम है इनका कर्पूरी ठाकुर। तो आपको बाकी चारों के नाम बताने हैं कमेंट सेक्शन में कि बाकी चार लोग कौन थे जिनको इस साल का भारत रत्न दिया गया है। ठीक है, ये आपका रहा होमवर्क। फिर है बिहार राज्य सरकार ने स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो देखिए स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए बिहार सरकार ने अभी सिडबी बैंक के साथ समझौता किया है, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों से संबद्ध कॉलेज में आयोजित होने वाली प्लस टू यानी कि जो इंटरमीडिएट की आपकी परीक्षा होती है उनकी कक्षाओं को बंद करने की घोषणा की है? तो ये की है किसने? बिहार सरकार ने। फिर एक केंद्रीय वित्त मंत्रालय के तहत आर्थिक मामलों के विभाग ने बिहार एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन परियोजना, जिसको शॉर्ट में यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके लिए किस संस्था से ऋण हेतु राज्य सरकार के अनुरोध को अपनी स्वीकृति दे दी है? तो ये दी है विश्व बैंक से, यानी कि विश्व बैंक जो है यहाँ पर लोन प्रोवाइड करेगा, एक ऋण प्रोवाइड करेगा, जिससे कि बिहार एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन परियोजना यहाँ पर शुरू की जाएगी। तो ध्यान रखना है आपका, इसका सही आंसर है विश्व बैंक। अगला है, किसने पूर्व मध्य रेलवे क्षेत्र के तहत बिहार में 33 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास और बहत्तर अन्य परियोजनाओं के निर्माण की वस्तुतः आधारशिला रखी है? तो ये रखी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। फिर है, बिहार सरकार ने बिहार लघु उद्यमी योजना 2024 के तहत लगभग चौरानवे लाख परिवारों को प्रति परिवार कितने लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की है? देखिए क्वेश्चन ऐसे भी बन सकते हैं, इसलिए मैंने अलग से फॉर्म किया है इसको। कितने हैं यहाँ पर? दो लाख रुपए। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने आपदा चेतावनी डिवाइस जिसका नाम है नीतीश इसको लॉन्च किया है? तो नीतीश से आपको समझ जाना चाहिए, नीतीश कुमार जो कि वहाँ के मुख्यमंत्री हैं उन्हीं के नाम पर ये लॉन्च किया गया है। कहाँ पर? बिहार में। अब ये तो आप समझ जाओगे, लेकिन इसकी फुल फॉर्म है जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि है novel initiative technological intervention for safety of human lives. क्योंकि कई बार आपने एग्जाम्स में देखा होगा कि आपको सिर्फ पूरी नहीं पूछते वो कि फुल फॉर्म क्या है इसकी, वो सिंपल पूछोगे कि पूछेंगे कि हाल ही में आपने देखा कि नीतीश नाम से एक जो डिवाइस है उसको लॉन्च किया गया, तो इसमें टी का मतलब क्या है, आई का मतलब क्या है। तो इस तरीके से वो क्वेश्चंस आजकल फ्रेम करते हैं, तो उसी हिसाब से आपको याद रखना है। इसकी फुल फॉर्म आपके लिए हो जाएगी novel initiative technological intervention for safety of human lives. फिर राष्ट्रपति महात्मा गांधी को समर्पित, सॉरी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित 100 फीट ऊंचा देश का पहला तांबे के आवरण वाला सबसे बड़ा बापू टावर ये कहाँ पर स्थापित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हुआ है आपका पटना बिहार में, ये आपको ध्यान रखना है। फिर जाति आधारित जनगणना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो अभी मैं आपको बता चुकी हूँ कौन सा है ये, ये है आपका बिहार। फिर जनवरी 2024 में किस राज्य सरकार ने पहली बार अपना अलग खेल विभाग बनाया है? तो ये बनाया है किसने? बिहार ने, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय को यूजीसी के द्वारा, यानी कि जो आपका यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है उसके द्वारा कौन सा दर्जा दिया गया? तो ये दिया गया कैटेगरी वन, यानी कि श्रेणी वन का दर्जा। फिर भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर स्थापित किया गया? तो ये हुआ है आपका पटना बिहार में। अब यहाँ से आपके लिए मैं क्वेश्चन पुटअप करूंगी कि जो राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र है ये है भारत का पहला, जो कि बना है कहाँ पर? पटना बिहार में इसका स्थापित किया गया। तो अब आप मुझे बताओगे कि जो डॉल्फिन है वो किस राज्य का स्टेट आ, मतलब एक मरीन एनिमल है, तो ये आपको मुझे बताना है।
फिर मिशन इन्वेस्टिगेशन एट 75 डेज ये किसने शुरू किया है? तो ये क्या है बिहार पुलिस ने। इसके अंतर्गत क्या होगा कि जो बिहार की पुलिस है उसका ये मकसद है कि अगर कोई भी एफ I R laws होती है तो उसके पिछहत्तर दिन के अंदर अंदर वो केस जो है वहाँ पर सॉल्व करना है। तो ये उनका पर्पज़ है, इसीलिए उन्होंने शुरुआत की है किसकी, इन्वेस्टिगेशन एट 75 डेज़। फिर किस राज्य में नागी पक्षी महोत्सव मनाया गया? तो ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, बिहार के जमुई में ये मनाया गया, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर एक कॉप 28 यानी कि जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है 28, उसमें वनीकरण प्रयासों के लिए किस राज्य की प्रशंसा ये की गई है? तो ये की गई है बिहार में। अब देखिए कॉप 28 एक बहुत ही बड़ा इवेंट था और उसी दौरान में जो है बिहार की काफ़ी प्रशंसा की गई है related to what, related to वनीकरण का जो प्रयास है उस चीज़ के लिए। अब ये तो रही बात, अब आप मुझे बताओगे कि कॉप 28 ये हुई कहाँ पे थी? कॉप 29 का मैं आपको बता देती हूँ, ये होनी है अजरबैजान में, ठीक है। लेकिन आप मुझे बताओगे कि कॉप 28 ये कहाँ पर हुई थी। फिर है 11 दिसंबर 2023 को बिहार में पहली बार किस जिले में देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सम्मान में जीरादेई महोत्सव का आयोजन ये किया गया? तो ये हुआ है आपका सिवान में, ये आपको ध्यान रखना है। फिर लगभग 25 लाख शैक्षणिक रूप से कमज़ोर स्कूली बच्चों के लिए मिशन दक्ष ये किस राज्य में शुरू किया गया? तो देखिए अगर हम मिशन दक्ष की बात करें तो बेसिकली आपको ध्यान रखना है ये है प्रोग्राम किस चीज़ के लिए, शैक्षणिक रूप से जो कमज़ोर बच्चे हैं, स्कूली बच्चे हैं, उन सभी के लिए प्रोग्राम को शुरू किया गया किसने, ये किया है आपका बिहार सरकार ने। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर सात से लेके आठ दिसंबर 2023 को बिहार के किस जिले में उल्लारधाम सूर्य महोत्सव का आयोजन ये किया गया है? तो ये हुआ है आपका पालीगंज पटना में, ये आपको ध्यान रखना है। फिर है 12 दिसंबर 2023 को मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत बिहटा पटना में एक जगह है, वहाँ के औद्योगिक क्षेत्र में बने टेक्सटाइल पार्क का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये किया है किसने, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। फिर किस राज्य में शिक्षकों को टेस्ट के माध्यम से सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिया जाएगा? तो देखिए अगर शिक्षकों को सरकारी कर्मचारी का दर्जा चाहिए तो उन्हें एक टेस्ट देना पड़ेगा। ये किस राज्य ने बोला है? ये बोला है बिहार ने, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर बिहार सरकार ने न्यायिक सेवाओं में ई डब्ल्यू एस के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? तो ई डब्ल्यू एस की अगर हम बात करें, जिसको हम इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन बोलते हैं, उसमें दस प्रतिशत के आरक्षण की बात यहाँ पर की गई है। तो ये आपको ध्यान रखना है किसके द्वारा ये की गई है, बिहार सरकार के द्वारा। तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व ये किस जिले में बनाया जाएगा? तो बिहार का जो दूसरा टाइगर रिजर्व है ये बनेगा आपका कैमूर में। अब ये तो है बिहार का दूसरा, लेकिन अगर हम बात करें बिहार का एकमात्र अभी तक टाइगर रिजर्व या पहला टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो ये है आपका वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर मार्च 2024 में जारी एक अध्ययन के अनुसार किस राज्य में 2022-23 में सबसे ज़्यादा बाल विवाह ये रोके गए हैं? तो ये रोके गए हैं बिहार में, ये आपको ध्यान रखना है।
फिर नीति आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार गरीबी रेखा से बाहर आने में बिहार का कौन सा स्थान है? तो बिहार का स्थान है यहाँ पर दूसरा। अब देखिए बिहार तो दूसरे नंबर पर है, पहले नंबर पर कौन है? तो पहले नंबर पर है आपका उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश जो है वो गरीबी रेखा से बाहर आने में पहला राज्य बना है according to the report published by NITI Aayog. फिर है किसको टिकुली पेंटिंग कला का भीष्म पितामह कहा जाता है, जिन्हें पद्मश्री 2024 से सम्मानित किया गया? तो ये कहा जाता है किसको? अशोक कुमार विश्वास को, जो कि बिलोंग करते हैं कहाँ से? भागलपुर से। फिर है बिहार के नए मुख्य सूचना आयुक्त ये कौन बने हैं? तो बिहार के नए मुख्य सूचना आयुक्त ये बने हैं त्रिपुरारी शरण, तो ये आप ध्यान रखेंगे। फिर दिसंबर 2023 में बिहार के मुख्यमंत्री जो है नीतीश कुमार, इन्होंने किस जिले में हर घर गंगा जल योजना के कार्यों का उद्घाटन किया है? तो हर घर गंगा जल इस योजना का उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री ने किस जिले में किया है? तो ये क्या है नवादा जिला, ये आपको ध्यान रखना है। फिर बेरोजगार अल्पसंख्यक महिला या पुरुष को नए उद्योग शुरू करने के लिए किस राज्य सरकार ने अल्पसंख्यक उद्यमी योजना की शुरुआत की है? तो अगेन ये की है बिहार ने। अब देखिए बिहार का आप एग्जाम दे रहे हैं, लेकिन आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि बेरोजगार अल्पसंख्यक महिला और पुरुष को नया उद्योग देने के लिए बिहार सरकार ने किस योजना की शुरुआत की है? तो वहाँ पर आपको योजना का नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उस योजना का नाम भी आपको याद रखना है, जो कि है अल्पसंख्यक उद्यमी योजना। फिर बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के लिए किसे चुना गया? तो ये नाम अभी आया है सामने किनका? अनंत मनोहर बदर का। फिर बिहार के किस जिले में बिहार अग्नि परीक्षण प्रशिक्षण अकादमी की स्थापना ये की जाएगी? तो ये होगी आपकी पटना में, जो कि बिहार की कैपिटल है, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर किस राज्य को वर्ष का धार्मिक पर्यटन गंतव्य स्थल 2023 से सम्मानित किया गया? तो ये है आपका बिहार। अगला है बिहार के किस नगर निगम ने कैश फॉर वेस्ट योजना की शुरुआत की है? तो कैश फॉर वेस्ट इस योजना की शुरुआत ये की है पटना नगर निगम ने, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर बिहार के किस जिले में मंजूसा महोत्सव, इंपॉर्टेंट हो जाता है कोई भी फेस्टिवल का क्वेश्चन कि मंजूसा महोत्सव ये इसका आयोजन ये कहाँ किया गया है? तो ये हुआ है आपका सैंडिस कंपाउंड मैदान, जो कि कहाँ पर है? भागलपुर में है। फिर किस ट्रांसजेंडर को भारत में पहली बार किसी यूनिवर्सिटी, जो यूनिवर्सिटी कौन सी है यहाँ पर, पटना यूनिवर्सिटी सीनेट का सदस्य तीन साल के लिए मनोनीत किया गया? तो ये है आपका रेशमा प्रसाद, इनका नाम है रेशमा प्रसाद। फिर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हाल ही में ना, नालंदा में कहाँ अवस्थित एक एथेनॉल प्लांट का उद्घाटन किया है? तो नालंदा में एक जगह है आरावान, वहीं पर इसका उद्घाटन किया गया। अगला है दिसंबर 2023 को बिहार के किस एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत हुई है, जिसके माध्यम से जो पर्यटक है अभी हवाई दृश्य यानी कि जो उसका एरियल व्यू है वो ले सकते हैं? तो इस एयरपोर्ट का नाम है आपका गया एयरपोर्ट।
अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार के किस नगर निगम ने कैश फॉर वेस्ट योजना की शुरुआत की है? तो ये हो चुका है आपका पटना नगर निगम। फिर दिसंबर 2023 में हिमालय क्षेत्र में पाई जाने वाली गोरल नामक एक स्तनधारी बिहार के पहले एक एकमात्र टाइगर रिजर्व जिसका नाम है वाल्मीकि, जो मैं आपको बता चुकी हूँ कहाँ पर है, पश्चिमी चंपारण में देखा गया। तो इसका वैज्ञानिक नाम आपसे पूछा है, तो इसका वैज्ञानिक नाम यह है नेमोर हेडस, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर इस सरकारी विद्यालयों में छात्रों व शिक्षकों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग के लिए किस राज्य सरकार ने ई शिक्षा कोष पोर्टल विकसित किया है? तो ई शिक्षा कोष पोर्टल ये अभी जो विकसित किया है ये क्या है बिहार शिक्षा विभाग ने, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है मौसम की सटीक जानकारी के लिए जून 2023 में किसने मौसम विहार नामक एक ऐप को लॉन्च किया था? तो ये क्या था किसने? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। देखिए बिहार नामक ऐप है तो ऑलरेडी वहाँ पे मेंशन तो हो गया कि ऐप का नाम क्या है, लेकिन किसने लॉन्च किया ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो नाम यहाँ पर आएगा किसका? बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का। फिर बिहार के किस जिले के बथनाहा से विराटनगर के बीच में कार्गो ट्रेन, जिसको मालगाड़ी के नाम से, मतलब मालगाड़ी एक तरीके से आप कह सकते हो, उस सेवा की शुभारंभ किया गया, तो ये हुआ है आपका अररिया में, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर जून 2023 में बिहार के किस जिले के मूल निवासी व आईपीएस अधिकारी जो कि है रवि सिन्हा को रो का नया प्रमुख नियुक्त किया गया। तो देखिए यहाँ से आपके दो क्वेश्चन बनेंगे कि रो के अभी वर्तमान में जो है प्रमुख कौन है, तो वो है रवि सिन्हा। तो वो कहाँ से बिलोंग करते हैं बेसिकली, मूल निवासी वो कहाँ के हैं, तो वो है भोजपुर के, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है बिहार सरकार ने किस जिले में भारत के पहले पशु विज्ञान विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी है, तो ये रखी है पटना में, ये भी आप ध्यान रखेंगे। फिर जून 2023 को किस राज्य में स्थित चिड़ियाघर का गोल्डन जुबली अर्थात स्वर्ण जयंती समारोह मनाया गया, तो ये बना है पटना स्थित एक चिड़ियाघर का, वहाँ पे 50 साल उनके पूरे हो चुके हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर जुलाई 2023 में बिहार सरकार ने किसे बिहार राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, तो ये किया अश्वमेध देवी को, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर जुलाई 2023 में बिहार सरकार ने किसे अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, तो ये नियुक्त हुए हैं राजेंद्र कुमार, ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला है फरवरी 2023 में फागू चौहान के स्थान पर बिहार के राज्यपाल कौन बने हैं, तो बिहार के गवर्नर की बात करें ये बने हैं राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, तो ये आप ध्यान रखेंगे। फिर पटना हाईकोर्ट के चवालीसवें चीफ जस्टिस ये किन्हें नियुक्त किया गया, तो चीफ जस्टिस अगर हम बात करें पटना हाईकोर्ट की तो ये बने हैं कृष्णन विनोद चंद्रन, ये आप ध्यान रखेंगे। और वर्तमान में हमारे भारत में 25 हाई कोर्ट हैं, ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर है मार्च 2023 में किस राज्य के जल जीवन हरियाली अभियान को अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया, तो ये है आपका कहाँ का अभियान, ये है आपका बिहार का।
फिर बिहार के गया में फल्गु नदी पर बने गयाजी डैम और किस योजना को मार्च 2023 में राष्ट्रीय पुरस्कार सीबीआईपी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया था? तो ये क्या था? गंगा जल आपूर्ति योजना को, इसमें ध्यान रखना है आपको। फिर बिहार में चौथा कृषि रोड मैप लागू हुआ जो 2028 तक संचालित होगा, जिसका औपचारिक उद्घाटन हुआ है अक्टूबर 2023 में। तो आपसे पूछा है कि उसका उद्घाटन किसने किया है, तो सही आंसर होगा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि चौथा कृषि रोड मैप ये किस राज्य के लिए था, तो ये था आपका बिहार के लिए। कब तक रहेगा? 2028 तक। और किसने लॉन्च किया? ये क्या है द्रौपदी मुर्मू जी ने। तो ये सभी आपको इसमें ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन यहाँ पर हो जाता है। फिर है बिहार राज्य नायिका पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो 2023 की बिहार राज्य नायिका पुरस्कार ये बनी है कौन? बबीता कुमारी। किस जिले से है? मुजफ्फरपुर से है, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर वर्ष 2023 में किस राज्य के मरचा चावल को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग ये दिया गया? तो ये दिया गया है बिहार, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर जहरीली व नकली शराब की पहचान के लिए बिहार सरकार ने कहाँ रसायन परीक्षण केंद्र खोले जाने का निर्णय लिया? तो ये लिया है सहरसा, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला है, केंद्र सरकार ने किन्हें हाल ही में पटना हाईकोर्ट में पुनः अपना सॉलिसिटर जनरल ये नियुक्त किया गया है? तो पुनः अपना सॉलिसिटर जनरल की बात करें तो ये नियुक्त किया है किसको? कृष्ण नंदन सिंह को, ये आप ध्यान रखना है। फिर किस राज्य सरकार ने बायोफ्यूल्स उत्पादन प्रोत्साहन नीति 2023 को स्वीकृति दी है? तो ये दी है बिहार सरकार ने। फिर चाइल्ड लेबर ट्रैकिंग सिस्टम में उत्कृष्ट कार्य के लिए बिहार को कौन सा अवार्ड मिला है? तो ये मिला है गोल्ड अवार्ड, ये आप ध्यान रखना है। फिर भारत का पहला खादी मॉल ये पटना में है और बिहार के तत्कालीन उद्योग मंत्री जिनका नाम है समीर कुमार महासेठ ने 2023 में बिहार के किस जिले में खादी मॉल खोलने की घोषणा की है? तो ये की है भागलपुर में। अगला क्वेश्चन है, साल 2023 में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी प्रदर्शन ग्रेडिंग सूचकांक यानी कि परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स की 10 श्रेणियों में से बिहार को कौन सी श्रेणी में रखा गया? तो ये रखा है आकांक्षी दो यानी कि नौवीं श्रेणी में। फिर स्कूली शिक्षा सूचकांक के परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स में बिहार का कौन सा जिला ये अव्वल रहा है? तो ये रहा है बिहार का नालंदा डिस्ट्रिक्ट। फिर जनवरी 2023 में चुनाव आयोग ने मैथिली ठाकुर को किस राज्य का स्टेट आइकन ये नियुक्त किया गया? मैथिली ठाकुर अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता देती हूँ, एक सिंगर है, ठीक है, और इन्हें जो है नियुक्त किया गया है बिहार का स्टेट आइकन, ये भी आपको ध्यान रखना है। चुनाव आयोग के द्वारा इसकी अभी आ, मतलब इनको नियुक्त किया गया था। फिर दिसंबर 2022 से जनवरी 2023 तक तमिलनाडु में आयोजित जूनियर नेशनल वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में बिहार को पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया है? तो ये दिलाया खुशी कुमारी ने। अब आप मुझे बताओगे कि इनका संबंध बिहार के किस जिले से है।
अगला है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हमारी दो पीडीएफ हैं, एक ही आपकी करंट अफेयर की जिसमें जनवरी से फरवरी आपका पूरा कंपाइलेशन दिया हुआ है, जल्द ही आपको मार्च की भी पीडीएफ यहाँ पर अवेलेबल होगी। पूरा करंट अफेयर का कंटेंट यहाँ पर आपका होता है, बहुत ही स्पेसिफिक या कंटेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड, आप इसको ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। लिंक आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अदरवाइज आपको सिंपल क्या करना है, गूगल पर जाइए, आपको टाइप करना है W W W dot Ravi books P D F dot com. जैसे ही आप उसको फर्स्ट लिंक को खोलोगे तो उसके बाद आपको हमारी सभी पीडीएफ के लिंक्स वहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी और आप अपने हिसाब से जिस भी पीडीएफ को परचेज़ करना चाहते हैं उसको आप सिंपली परचेज़ कर सकते हैं। अगर कोई भी इशू आता है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, सभी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अलावा Polity की पीडीएफ भी वहाँ पर अवेलेबल है और साथ ही में हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन ऐप है ये भी लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है Ravi study I Q G K, जहाँ पर आपको हम डेली करंट अफेयर्स कराते हैं, साथ में जो आपके ट्रेंडिंग टॉपिक और स्टैटिक जीके रहता है उसके भी क्वेश्चंस यहाँ पर हम सॉल्व कराते हैं। तो ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब वापस से आते हैं टॉपिक पर और अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि जनवरी 2023 में मदुरै तमिलनाडु में आयोजित तीन दिवसीय फेडरेशन कप कबड्डी चैंपियनशिप में बिहार की महिला टीम को कौन सा स्थान मिला है? तो ये मिला है तीसरा। फिर पुस्तक प्रयोगधर्मी विकास शिल्प ये किन पर आधारित है? तो ये आधारित है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी पर। फिर पटना के बाद बिहार का दूसरा तारामंडल ये किस जिले में बनकर तैयार हो गया है? तो ये हुआ है आपका दरभंगा में, यानी कि बिहार का जो एक तारामंडल था वो ऑलरेडी पटना में था, लेकिन दूसरा भी तारामंडल जो है वो बन गया है कहाँ पर? दरभंगा में। फिर बिहार का पहला और देश का दूसरा फॉरेस्ट्री यानी कि वानिकी कॉलेज किस जिले में शुरू हुआ है? तो ये हुआ है आपका मुंगेर में। फिर बिहार के किस जिले में हाल ही में 14 जुलाई 2023 को किन्नर महोत्सव 2023 का आयोजन ये किया गया? तो ये हुआ है आपका कहाँ पर? पटना में। फिर बिहार में किस स्थान पर 18 में 19 मार्च को विक्रमशिला महोत्सव का आयोजन ये किया गया था? ये हुआ था आपका भागलपुर, 2023 की ये बात है यहाँ पर। फिर बिहार के बाद जाति जनगणना करने वाला दूसरा राज्य कौन सा बना है? तो ये बना है आंध्र प्रदेश। पहला राज्य जो था जिसने कास्ट बेस्ड सेंसस को रिलीज किया वो है आपका बिहार, और दूसरा राज्य ये बन गया था कौन सा? आंध्र प्रदेश। फिर 18 से 19 मार्च 2023 को गंगापथ पटना में आयोजित ईस्ट जोन महिला रोड साइकिलिंग लीग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इसमें रहा है बिहार शीर्ष पर। फिर मार्च 2023 को देवघर एयरपोर्ट झारखंड के लिए बिहार के किस शहर से सीधी उड़ान सेवा की शुरुआत की गई है? तो ये हुई है कहाँ पर? पटना में। तो देखिए क्वेश्चंस ऐसे भी पूछ सकते हैं और क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं कि देवघर एयरपोर्ट ये कहाँ पर है, यानी कि बिहार के किस जिले में है। तो आपको ध्यान रखना है कहाँ पर है ये, ये है आपका पटना में। फिर भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत भारत सरकार द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव को लेकर बिहार के किस यूनिवर्सिटी को होस्ट यूनिवर्सिटी के रूप में चुना गया? तो ये है आपकी पटना यूनिवर्सिटी, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से बिहार के किस आ, बालक और बालिका को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो ये है मोहम्मद हुसैन, ये आप ध्यान रखेंगे। फिर राष्ट्रीय जनता दल ने पाँच जुलाई 2023 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो ये मनाया इसने सत्ताईसवां। कब मनाया? पाँच जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में। फिर जुलाई 2023 में Bihar chamber of commerce and industries के सदस्यों बिहारी व्यापारियों को किस देश में अक्टूबर 2023 में आयोजित होने वाले ट्रेड एक्सपो में शामिल होने का न्योता मिला है? तो ये मिला है इंडोनेशिया में। अगला है 14 जुलाई 2023 को इसरो ने श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से अपना मिशन चंद्रयान थर्ड लॉन्च किया है। तो आपको बताना है कि वैज्ञानिकों की टीम में बिहार के किस जिले के रवि कुमार शामिल हैं? तो यह है सीतामढ़ी से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और चंद्रयान थर्ड की अगर हम जितनी बात करें उतनी कम है। इसका जो लैंडर था, जो रोवर था, वो आप सभी जानते हैं प्रज्ञान, इसमें जो था आपका रोवर था और विक्रम आपका यहाँ पर लैंडर था। कब ये लैंड हुआ था आपके चंद्रमा पर? तो ये हुआ था तेईस अगस्त को, और उसी दिन हम मनाते हैं नेशनल स्पेस डे, ठीक है। और ये लॉन्च कब हुआ था? चौदह जुलाई को ये लॉन्च हुआ था। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन आपको चंद्रयान थर्ड से रिलेटेड भी याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, भारत तीन तीन से बारह अगस्त 2023 तक पहली बार चेन्नई में हीरो एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट 2023 की मेजबानी करेगा। तो इसके ट्रॉफी का जो डिज़ाइन है वो किस राज्य के संजय वर्मा के द्वारा यहाँ पर डिज़ाइन किया गया? तो ये भी बिलोंग करता है कहाँ से? बिहार से। ये भी पूछ सकते हैं कि बिहार का कौन सा व्यक्ति था, तो नाम भी आपको ध्यान रखना क्या है इनका, संजय वर्मा। फिर जुलाई 2023 में बिहार के किस जिले के शैलेश कुमार ने पेरिस में आयोजित वर्ल्ड पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता है? तो ये है जमुई से संबंधित। फिर नीति आयोग के द्वारा 17 जुलाई 2023 को जारी राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार कौन सा राज्य मौजूदा समय में आबादी के प्रतिशत के हिसाब से देश का सबसे गरीब राज्य है? तो ये है आपका बिहार राज्य। फिर बिहार में कहाँ एक माह तक चलने वाला ऐतिहासिक राजकीय मलमास मेला का उद्घाटन ये 19 जुलाई 2023 को नीतीश कुमार जी के द्वारा किया गया? तो ये हुआ है नालंदा में, कहाँ पर? ब्रह्मकुंड परिसर राजगीर में। फिर आग लगने की वजह से बिहार का वैभारगिरी पर्वत खबरों में रहा है, तो ये बिहार के इस जिले में है, तो ये है आपका नालंदा में। फिर बिहार सरकार की घोषणा के अनुसार किस जिले में डीएनए जांच के लिए एक एक यूनिट लगाई जाएगी? तो ये होगी आपके मुजफ्फरपुर और साथ ही में भागलपुर में। फिर बिहार के किस स्थान पर मछली रिसर्च सेंटर का निर्माण होगा जहां मछुआरों को प्रशिक्षण भी दिया जाएगा? तो ये होगा पटना के मीठापुर में। फिर गुजरात, पंजाब, असम, तमिलनाडु और राजस्थान के बाद में खेल विश्वविद्यालय स्थापित करने वाला छठा राज्य, तो ये बन गया है कौन? बिहार। फिर केंद्र सरकार ने बिहार के पहले प्रस्तावित ग्रीनफील्ड सिक्स लेन हाईवे को नेशनल हाईवे घोषित किया, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है N H three one nine B.
आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत क्रांति तीर्थ कार्यक्रम का आयोजन ये बिहार में कहाँ किया गया? तो ये हुआ है चंद्रगुप्त प्रबंध संस्थान पटना में। फिर किस स्टार्टअप को बिहार का best startup of the year का पुरस्कार ये मिला है? तो ये मिला है मेडिवाइजर प्राइवेट लिमिटेड को। फिर बिहार कैबिनेट ने किसी भी दुर्घटना से प्रवा, प्रवासी मजदूरों की मौत पर उनके परिजनों को मिलने वाले मुआवजे की राशि को एक लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो ये किया है दो लाख रुपए। फिर राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 से बिहार के कितने शिक्षक सम्मानित किए गए? तो ये हुए हैं तीन, जिनके नाम है अनिल कुमार सिंह कैमूर से, विजेंद्र कुमार सीतामढ़ी से और कुमारी गुड्डी, ये है किशनगंज से। फिर किस राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार सरकारी स्कूल के भवन बाला मॉडल पर बनेंगे? तो ये बनेंगे बिहार के। सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर बिहार पुलिस के कितने पुलिसकर्मियों को पदक से सम्मानित किया गया? तो ये क्या है इक्कीस पुलिसकर्मियों को। फिर यहाँ पर पूछा गया कि जो कुल बारह विभागों ने झांकी निकाली है गांधी मैदान पटना में, तो पहला पुरस्कार मिला है कृषि विभाग को, दूसरा पुरस्कार ये मिला है जीविका और दू, और दूसरा कला संस्कृति विभाग को, और फिर है तृतीय पुरस्कार मिला है यहाँ पर नगर विकास एवं आवास विभाग और पर्यावरण जलवायु परिवर्तन विभाग को। मतलब दोनों को यहाँ पर मिला है दूसरा, यहाँ पर मिला है तीसरा और ये मिला है आपको फर्स्ट प्राइज। अगला है बिहार में जीविका द्वारा संचालित कितनी दीदी की रसोई को राज्य में पहली बार आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है? तो ये है टोटल पाँच। अगस्त 2023 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार emergency response system support system dial एक एक दो में बिहार किस जिले को, बिहार का कौन सा जिला जो है पहले स्थान पर है? तो ये है बेगूसराय। फिर है बिहार के किस जिले के पर्वतारोही लक्ष्मी झा तुर्की की सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है माउंट एरारत, यहाँ पर फतेह हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। तो ये बनी है कौन से जिले की? ये है सहरसा। तो आपको नाम भी याद रखना है, लक्ष्मी झा इनका नाम है, तुर्की की सबसे ऊंची चोटी है माउंट अरावत, सॉरी अरारत, यहाँ पर ये गई हैं। फिर है पंद्रह अगस्त 2023 को सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक जिनका नाम है बिंदेश्वर पाठक का निधन हो गया। तो आपको बताना है कि वो बिहार के किस जिले के मूल निवासी थे? तो ये थे बिहार के वैशाली जिले के। फिर है ऊर्जा मंत्री आर के सिंह के द्वारा किस राज्य के बाढ़, किस राज्य के बाढ़ में सुपर थर्मल पावर प्रोजेक्ट की यूनिट टू का उद्घाटन किया गया? तो ये हुआ है आपका बिहार में, मतलब बाढ़ में सुपर थर्मल पावर प्लांट का इसमें यहाँ पर जो है उद्घाटन किया गया है, कहाँ पर? बिहार में। अगला है बिहार के किन दो जिलों में हाल ही में 200 मेगावाट क्षमता के सोलर पावर प्लांट लगाए जाने की घोषणा हुई है? तो ये हुई है जमुई में 125 मेगावाट का और एक है आपका बांका में 75 मेगावाट का। फिर है बिहार का पहला तैरता हुआ सोलर बिजली प्लांट ये कहाँ पर स्थापित किया गया? तो ये हुआ आपका कादिराबाद दरभंगा में। फिर है किस राज्य सरकार ने जेल परिसरों में अनाधिकृत फ़ोन कॉल्स को रोकने के लिए राज्य के जेलों में हारमोनियस कॉल ब्लॉकिंग सिस्टम लगाने का फैसला किया है? तो ये क्या है बिहार सरकार ने। फिर है बिहार सरकार ने हाल ही में ग्राम स्तरीय मिट्टी जांच लैब स्थापित करने की घोषणा की है। तो आपको बताना है कि ये कितने जिलों में स्थापित किया जाएगा।
तो ये होगा आपका तेरह जिलों में। अब आप मुझे बताओगे कि बिहार में टोटल कितने ज़िले हैं, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला है तेरह से लेकर सत्रह सितंबर 2023 तक सिंपली पीरियड्स विषय पर महिला खिलाड़ियों एवं प्रशिक्षकों के लिए कार्यशाला का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये हुआ था पटना में, ये हुआ था सिवान में और ये हुआ था दरभंगा, मतलब तीन जगह पर ये हुआ था। अगला है पटना नगर निगम की महापौर ये कौन बनी है? तो ये बनी है सीता साहू। फिर है मई 2023 में पटना नगर निगम सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी अपनाने वाला देश का कौन सा नगर निगम बना है? मतलब ये जो बना है आपका पटना नगर निगम, ये बना है पहला नगर निगम। फिर है पुणे में 10 से लेकर 11 सितंबर 2023 को आयोजित पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 में बिहार की टीम कौन से स्थान पर रही है? तो ये रही है तीसरे स्थान पर, मतलब इन्हें कांस्य पदक मिला है। फिर शिक्षा विभाग द्वारा जारी हालिया एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार के स्कूली बच्चों में सीखने की क्षमता कितनी फीसदी है? तो यह सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत। फिर तमिलनाडु में आयोजित खेलो इंडिया प्रतियोगिता के 1500 मीटर दौड़ में बिहार की बेटी ने स्वर्ण पदक जीत बिहार को गौरवान्वित किया है। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है दुर्गा सिंह। फिर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 16 सितंबर 2023 को कहां पर अपनी पत्नी के नाम पर मंजू सिन्हा परियोजना बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय का उद्घाटन किया? तो यह बख्तियारपुर, जो कि कहाँ पर है? पटना में ही है। फिर 23 अगस्त 2023 को नीतीश कुमार ने पटना में कहाँ बने भारत के सबसे बड़े परीक्षा परिसर बापू परीक्षा परिसर का उद्घाटन किया था? तो ये है आपका कुम्हरार में। फिर बिहार जाति जनगणना के आधार पर आपको बताना है कि किस जाति के लोगों की आबादी ये सबसे ज़्यादा है, तो ये है यादव यहाँ पर चौदह पॉइंट दो छः। अगर हम बात करें कि बिहार में किस जाति की आबादी सबसे कम है, तो यह काश्यप, जो कि है जीरो पॉइंट छः जीरो। फिर केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में गंगा नदी पर चार पॉइंट पाँच छः लंबे नदी पाँच चार पॉइंट पाँच छः किलोमीटर लंबे नए पुल के निर्माण को मंजूरी दी है? <clears throat> तो ये दी है बिहार में ही। फिर हाल ही में 2 अक्टूबर 2023 को बिहार सरकार ने जाति जनगणना के आंकड़े जारी किए, तो आपको बताना किस जाति के लोग सबसे अधिक थे, तो अभी मैं आपको बताएं यादव सोलह चौदह पॉइंट दो छः। दस अक्टूबर 2023 में बिहार ने किसे हराकर इतिहास में पहली बार A I F F sub junior बालक नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो ये हराया किसको? दिल्ली को। अक्टूबर 2023 में बिहार में कहाँ दो दिवसीय ट्रैवल एंड टूरिज्म फेयर 2023 के उद्घाटन संस्करण का आयोजन किया गया? तो ये हुआ है ज्ञान भवन पटना में। और फिर है किनके द्वारा अक्टूबर 2024 को, ये करेक्ट कीजिएगा यहाँ पे 2023 आएगा, 2023 को बापू सभागार पटना में बिहार के चौथे कृषि रोड मैप का उद्घाटन किया गया, तो ये है आपका द्रौपदी मुर्मू। डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है अठारह अक्टूबर 2023।
और ये कब तक लागू होगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। फिर बिहार की किस फिल्म को मैथिली भाषा में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए प्रतिष्ठित सिक्सटी नाइन्थवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये है आपका मैथिली फिल्म समानांतर। अगला है अक्टूबर 2023 में ईशापुर मधुबनी बिहार के प्रसिद्ध मैथिली साहित्यकार पंडित गोविंद झा का निधन हो गया। तो किस कथा ग्रंथ के लिए इन्हें 1993 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये था इनका कथा संग्रह जिसका नाम था सामाक पोती। फिर रामनगरी अयोध्या से दरभंगा तक चलने वाली उस ट्रेन का नाम क्या है जिसे 30 दिसंबर को पीएम मोदी के द्वारा हरी झंडी दिखाई गई है? तो ये है आपकी वंदे भारत ट्रेन। फिर सांस्कृतिक कार्यक्रम तरंग एवं अंतर विश्वविद्यालय खेलकूद कार्यक्रम एकलव्य का संबंध किस राज्य से है जिसे राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने पूरे पुनः शुरू करने का निर्देश दिया? तो ये है आपका बिहार से। फिर किस राज्य में अब राज्यपाल के नाम से पहले महामहिम नहीं बल्कि माननीय शब्द का प्रयोग होगा अथवा महोदया अंग्रेजी में ऑनरेबल शब्द का प्रयोग किया जाएगा? तो ये किया जाएगा बिहार में। फिर गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में बेगूसराय की श्रेया रानी ने ताइक्वांडो में कौन सा पदक जीता है? तो ये जीता है रजत पदक। फिर चीन में आयोजित चौथे एशियन पैरा गेम्स 2023 में बिहार के किस जिले के शैलेश कुमार ने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये जीता है जमुई से संबंध रखने वाले शैलेश कुमार ने। फिर मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना खबरों में रहा है, यह किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया? तो ये हुआ था बिहार के द्वारा। अगला है बिहार पुलिस मुख्यालय द्वारा जारी एक आंकड़ों के मुताबिक इस साल बीते नौ महीनों के दौरान कितने अपराधियों को गिरफ्तार किया गया? तो यह दो पॉइंट तीन एक लाख से अधिक। अगला है चौदह चौबीस अक्टूबर से एक नवंबर 2023 के पर्यटन मंत्री टोक्यो जापान में बिहार पर्यटन के रोड शो में शामिल हुए। बिहार के पर्यटन मंत्री कौन थे उस टाइम पे? तो ये थे आपके तेजस्वी यादव। फिर किस राज्य के जिलों में सजा काट रहे कैदी अब विभिन्न उत्पाद बनाए जाएंगे जिन्हें मुक्ति ब्रांड के नाम से बेचा जाएगा? तो ये है आपके कहाँ पर? बिहार में। फिर अक्टूबर 2023 मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सात निश्चय दो के तहत हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाने के कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया। तो आपको बताना है कि बिहार सरकार का लक्ष्य कब तक हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाने का है? तो यह 2025 तक का है। फिर 26 अक्टूबर से लेकर 9 नवंबर 2023 गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में बिहार महिला रग्बी टीम ने कौन सा पदक जीता? तो ये जीता है रजत पदक और गोल्ड मेडल ये जीता है किसने? उड़ीसा ने। फिर 22 से लेकर 28 अक्टूबर 2023 तक चीन में आयोजित पैरा एशियन गेम्स 2023 में बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत जो कि वैशाली से हैं, उन्होंने कौन सा पदक जीता? तो ये जीता है उन्होंने स्वर्ण पदक। अगला है बोध गया में अंतर्राष्ट्रीय त्रिपिटका पूजा का कौन सा संस्करण ये संपन्न हुआ? तो ये हुआ है अट्ठारहवां। फिर जारी एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार दहेज के लिए महिलाओं की हत्या के मामले में बिहार कौन से स्थान पर है? तो ये दूसरे स्थान पर है, लेकिन उत्तर प्रदेश की बात करें तो ये पहले स्थान पर है। फिर वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? तो ये मिला है बिहार को। आखिरी क्वेश्चन है आपका, 25 नवंबर से 26 दिसंबर 2023 तक विश्व प्रसिद्ध हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला वैशाली का आयोजन किया गया। तो आपको बताना कि किस नदी के तट पर होता है। तो ये होता है सोनपुर के गंडक के तट पर, मतलब सोनपुर में गंडक नदी के तट पर इसका आयोजन किया जाता है। तो ये इसमें हमने 150 क्वेश्चंस को डिस्कस किया। जैसा कि मैंने आपको बताया 500 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। पहले पार्ट में हमने सिर्फ डिस्कस किया 150 क्वेश्चंस। आगे आने वाले पार्ट में दो पार्ट में हम इन पूरे क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपना फीडबैक आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। इसके अलावा आप कोई भी जो भी आप टॉपिक पे पढ़ना चाहते हैं, जिस पे भी आप वीडियो लाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, आप उसको कमेंट सेक्शन में उस टॉपिक का नाम बता सकते हो। ठीक है, तो आपको बताना है सिंपली कि कौन से टॉपिक पर आप अगली वीडियो चाहते हो। और जल्दी हम इसके दो पार्ट्स भी लेके आएंगे। उसी, इसी के साथ में आपका पूरा जो बिहार का करंट अफेयर है 2023 से लेकर अभी तक का वो पूरा आपका कवर हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद हम यूपी के लिए भी लेके आएंगे स्पेसिफिक, स्पेसिफिक पूरा यूपी का करंट अफेयर, वो भी आपको देखना है। जो भी बच्चे यूपी की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट रह जाता है, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। तो ये था आपका आज का वीडियो। होपफुली आपको पसंद आया होगा। जो भी क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे हैं इन बिटवीन ऑफ वीडियोस, उन सभी के आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। इसके अलावा पीडीएफ मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, आप उन सभी को परचेज कर सकते हैं। लिंक इन सभी की आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज के इतना ही है। Thank you so much, have a good day and wish you all the very best for your exams.